हो गया। हाँ जी, good evening, good evening everyone, good evening जी, गुड इवनिंग। फटाफट बताओ, आवाज़ आ रही है आप लोगों को? फटाफट बताइए आवाज़ आ रही है, then हम अपना सेशन आगे स्टार्ट करते हैं। और जो भी अपने शेयर वगैरह करना होता है तो कर दो, जो भी शेयर वगैरह करते हो तुम लोग, ठीक है। <clears throat> नमस्ते जी सबको, नमस्ते, गुड इवनिंग। बिल्कुल आ रही है, चलिए जी करते हैं स्टार्ट, ठीक है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज हमारा सेट नंबर है सिक्स, सेट नंबर है सिक्स RRB NTPC का। और आपको पता ही होगा हमने सैटरडे को मैराथन क्लास ली थी और तीन चार घंटे की क्लास थी वो, और ये टाइम हमने शाम का फिक्स कर लिया है। और जो बच्चे जिनको पता है उनको तो पता ही है, जिनको नहीं पता वो अपना भाई रिमाइंडर सेट कर लिया करो नौ बजे का। और क्योंकि दिन में हम अब तीन क्लासेस लेते हैं, जैसे कि आपका फोर ए एम हमारे Current Affairs चलते हैं, सुबह मैं Current Affairs डालता हूँ सुबह नौ बजे, नौ बजे हमारी जैसे पहले चलती थी जीएस की क्लास वैसी चल रही है। और ये वाला टाइम मैंने नया लिया है नाइन पी एम का, जो हमारा आ, ये नया टाइम है और ये नया टाइम ऐसे ही रहेगा नाइन पी एम का, ठीक है। करिए जी स्टार्ट करें फिर हम, चलिए साउंड क्लियर है। चलिए जी आज डिस्कस करते हैं सेट नंबर सिक्स और मेरा नाम है dr vipan goyal। और प्लस आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम के थ्रू dr vipan goyal के नाम से। और जो आपके इस वीडियो के लेक्चर्स, कई बार क्या होता है कि यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं आती, ठीक है, चाहे आपने बेल आइकन भी दबा रखा है, सब चीज़ें कर रखी हैं, सब्सक्राइब भी कर रखा है, बट आप यहाँ पे जुड़ जाइए टेलीग्राम चैनल के ऊपर dr vipan goyal के नाम से, क्योंकि यहाँ पे सारे लेक्चर, सारी पीडीएफ वगैरह यहाँ पे शेयर होती हैं। और जितने भी पेड कोर्सेज के बारे में भी जानकारी, एनीथिंग कुछ भी मैंने आपको बताना होता है तो मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो यहाँ पे आपको कनेक्ट कर रहना ही रहना है, क्योंकि यहीं से आपको नोटिफिकेशन हर लेक्चर की मिलेगी लेक्चर से पहले ही, ठीक है। और बाकी आप देखिए जी, मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। सत्रह तारीख इस कोर्स को परचेज करने की लास्ट डेट है। देखिए अगर आप बहुत सीरियस स्टूडेंट हैं और पढ़ना चाहते हैं तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आप इन कोर्सेज को परचेज करो, क्योंकि जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं और जितने बच्चे निकल रहे हैं, और आपने देखा होगा कि मैंने शेयर किए हैं आपके बहुत सारे फ़ोटोज़ वगैरह शेयर करता हूँ, जैसे कोई बच्चा मुझे मैसेज भेजता है तो वो बच्चा सक्सेसफुल हो रहा है जो अच्छे से पढ़ रहा है, ध्यान लगा के पढ़ रहा है और मन से पढ़ रहा है, फालतू की बातों में नहीं जाता। देखिए काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर यूट्यूब और पेड कोर्सेज में फ़र्क क्या है। पेड कोर्सेज के अंदर क्या होता है, सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज होती हैं और प्लस आपकी पीडीएफ्स होती हैं, और वहाँ पे ये चीज़ ये चीज़ नहीं चलती होती जैसे आप लोग जो करते हो ना, जैसे ये कोई बीच में कोई कमेंट कर दिया, वो बच्चा सीरियस होकर पढ़ रहा है, उसको सिर्फ फोकस आपका पढ़ाई के ऊपर होता है। और यूट्यूब के ऊपर मैं इतनी चीज़ें नहीं कर सकता क्योंकि टाइम कॉन्स्टेंट वगैरह चीज़ें होती हैं, लेकिन यूट्यूब पेड कोर्सेज के अंदर बहुत सारी चीज़ें मैं कर सकता हूँ, ठीक है। और मैं वहाँ पर आराम से, मेरे को बिना टेंशन फ्री मैं पढ़ाता हूँ वहाँ पर। एंड यहाँ पे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है जनरल अवेयरनेस का, और ये हमारा डिस्काउंट चल रहा है जी अभी Diwali discount fifty percent plus ten percent extra discount. आपको विपन टेन कोड यूज़ करना है तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और दूसरा कोर्स है जी हमारा gs course. तो gs course जो है हमारा gs course, ठीक है, इसके अंदर आपको कूपन कोड लगाना है वी आई पी फाइव हंड्रेड। तो इसमें क्या होगा, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप ये V I P five hundred coupon code लगाते हो, ठीक है। तो इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से करेंगे वो आपको मैं बता देता हूँ। आपको करना क्या है, study iq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने study iq की ऐप डाउनलोड कर ली, आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे होम पेज नजर आएगा। होम पेज में यहाँ पे best selling courses, view all का बटन दबाना। तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको gs course दिखेगा जिसमें आपको कूपन कोड लगाना है वी आई पी फाइव हंड्रेड, और लास्ट में जाके आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा, ठीक है। सो भी जो भी आपको लगता है कर सकते हैं, आप परचेज कर सकते हैं। चलिए जी करें स्टार्ट आगे। बिल्कुल ये आएंगे आएंगे पेपर में क्वेश्चन हमारे ही आएंगे, लेकिन बच, उस बच्चे को आता होता है वो पेपर, वही बच्चा मुझे कमेंट करता है, वही बच्चा मुझे मैसेज करता है कि जो पढ़ता है। अभी इसी में एक बच्चा है जो भी जो अखिल शायद था नाम, I don't know exactly क्या नाम था, उसने शायद मुझे उस पर भी मैसेज किया था इंस्टाग्राम के ऊपर। वो मैंने शेयर नहीं किया क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मैसेज शेयर नहीं करता होता, बस ठीक है दो चार मैसेज शेयर करता हूँ, बट मैं एक्नॉलेज कर लेता होता हूँ कि हाँ मुझे पता लग गया कि आप सेलेक्ट हो गए हो, आपका अच्छा पेपर हुआ है वगैरह वगैरह, ठीक है। सो पढ़ो यार, ठीक है, पढ़ना है और बातों में नहीं फंसना, और ख़ास करके जो डिस्ट्रैक्शन एलिमेंट होते हैं ना उनकी तरफ तो बिल्कुल ध्यान नहीं देना। जो चैट बॉक्स में आएंगे ये वो, उससे बात कर लो, उससे बात कर लो, उधर क्लास चल रही है, इधर क्लास चल रही है। जो बच्चा पढ़ने आया है यहाँ पे फोकस होकर पढ़ना और मज़ा आएगा आपको, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं जी। क्वेश्चन क्या कहता है, इनमें से कौन सा जो आर्टिकल है आपका संविधान का जो अनुच्छेद है आपका फाइनेंस कमीशन के लिए बात करता है, वित्त आयोग के लिए बात करता है, वित्त आयोग के लिए, ठीक है। अब बात यहाँ पे क्या है, वित्त आयोग पहले तो है क्या चीज़। वित्त आयोग का मतलब क्या होता है कि वित्त आयोग जो है 1951 में हमारा बना था, 1951 में। और उसमें क्या हुआ था कि जैसे भी हमारे सेंटर जहां से भी पैसा आएगा हमारा, देखिए पार्लियामेंट के पास है पैसा या सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है पैसा, जब बाहर से कोई पैसा आएगा, कोई भी पैसा है अगर सेंटर और स्टेट में डिवाइड करना है, सेंटर और स्टेट में अगर डिवाइड करना है तो आपको फाइनेंस कमीशन करवाता है। और अगर बात करिए कि बाहर से कोई पैसा आया, ठीक है, वो भी सेंटर और स्टेट में डिवाइड करना है, तब भी कौन करवाएगा? फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग करवाएगा। क्लियर। अभी एट प्रेजेंट जो है हमारा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है, पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन, जिसके चेयरपर्सन कौन है? एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह, ठीक है। तो यहां पे बात क्या कर रहा है, फाइनेंस कमीशन का आर्टिकल नंबर बताना है, तो वो आर्टिकल नंबर क्या है? 280 नंबर आर्टिकल है, आर्टिकल 280। आंसर इसमें ए ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है जी, बिल्कुल। टोटल मेंबर जो होते हैं वो पांच होते हैं इसके अंदर। अब यहाँ पे जितने दूसरे आर्टिकल्स हैं वो देखते हैं क्या। देखिए जी, आर्टिकल 269 क्या कहता है, दो सौ उनासठ, उनासठ, उनहत्तर, उनहत्तर क्या कहता है, 269 क्या कहता है, इसमें क्या कहता है कि जो आपका टैक्स है वो टैक्स जो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट ले रही है, ठीक है, और सेंट्रल गवर्नमेंट ही कलेक्ट कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही ले रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही कलेक्ट कर, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने लगाया, सेंट्रल गवर्नमेंट ही कलेक्ट कर रही है, लेकिन वो सारा टैक्स आपने किसको दे दिया? स्टेट को दे दिया। वो आपका 269 में लिखा हुआ है। फिर आगे आपका आर्टिकल नंबर 268, 268, इसमें क्या कहते हैं, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, 268 क्या कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स लगा रही है, स्टेट ने इसको कलेक्ट किया, स्टेट कलेक्ट कर रही है और स्टेट के स्टेट का ही वो टैक्स है, मतलब सेंटर ने लगाया, स्टेट कलेक्ट कर रही है और स्टेट का ही टैक्स है वो वो टू सिक्सटी एट में लिखा हुआ है। फिर लिखा हुआ है 265। यहाँ पे दो बड़े इंपॉर्टेंट हैं, एक तो ये वाला फाइनेंस कमीशन तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, 265 is very very important. 265 में क्या कहता है कि ऐसा कोई भी टैक्स नहीं है जो आपका बिना अथॉरिटी के लगाया जा सके। मतलब क्या हो गया, no tax shall be levied by, no tax shall be levied और collected except by the authority of law. मतलब क्या हो गया, अगर जब आपकी अथॉरिटी नहीं टैक्स लगा रही यहाँ पे, तो आपका टैक्स ना ही तो लगेगा ना ही कलेक्ट होगा। वो किस में लिखा हुआ है, 265 में लिखा हुआ है। This is super important question. Clear हो गया, तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बन जाएगा, फाइनेंस कमीशन। तो यही जब बात कर रहा है आर्टिकल 280 में लिखा गया है जी, वो 1951 में बना था और इसको बनाता कौन है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, राष्ट्रपति इनको नियुक्त करते हैं। और ये हमारे देश के फाइनेंशियल रिलेशन सेंटर और स्टेट के बीच में जो है तय कौन करता है, आपका फाइनेंस कमीशन। जो भी सेंटर से टैक्स जो डिवाइड होगा या फिर आपका कोई भी पैसा होगा सेंटर स्टेट में डिवाइड होने वाला, वो फाइनेंस कमीशन का काम है। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आ गया आप लोगों को? चलिए जी नेक्स्ट देखिए जी कि क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, फटाफट बताना है। The dietary intake of dash is essential for the functioning of thyroid gland. Thyroid gland की जो है आपको प्रॉपर तरीके से फंक्शनिंग करवानी है, तो आपको इनमें से कौन सा मिनरल जो है, कौन सा खनिज आपको चाहिए होगा, फटाफट बताइए कौन सा खनिज इसके अंदर आपको चाहिए होगा। अब यहाँ पे एक चीज देखो, थायराइड ग्लैंड जो है आपके गले के अंदर है यहाँ पे, और थायराइड ग्लैंड के लिए आपका एक हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है, दैट इज थायरोक्सिन.
और मैंने आपको बताया था कि थायरोक्सिन हार्मोन प्रॉपर तरीके से रेगुलेट तब करता है जब अगर आप आयोडीन प्रॉपर तरीके से खा रहे हो। अगर आपने आयोडीन की कंजम्पशन कम कर दी तो इसका इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको घेंगा रोग हो जाएगा, ग्वाइटर जिसे आप कहते हैं। सो इसका मतलब थायराइड ग्लैंड की फंक्शनिंग के लिए कौन सा चाहिए हमें, आयोडीन चाहिए। आंसर इसमें सी ऑप्शन बन जाएगा। यस, सी ऑप्शन बनेगा। क्लियर हो गया आप लोगों को। अब जो यहाँ पे लिखा हुआ सोडियम, सोडियम हो गया, पोटाशियम हो गया और कैल्शियम हो गया, ये तीनों जो हैं आपको मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए चाहिए होते हैं। जाने कि जो आपकी मसल है, मांसपेशियां हैं, उसका सिकुड़ना, उसका रिलैक्स होना, रिलैक्स होना, वो आपका क्या है, आपका सोडियम के साथ लिंक करती हैं। कैल्शियम जो है अलग से लिखा हुआ है, कैल्शियम जो है आपकी बोन्स के लिए, हड्डियों के लिए चाहिए होता है। बोन्स के लिए एक और चाहिए होता है आपका फॉस्फोरस भी चाहिए होता है। समझ आया? बोन्स के लिए आपका फॉस्फोरस भी चाहिए होता है, calcium and phosphorus. So answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। बिल्कुल जी, iodine is the correct answer. अब यहाँ पे तीन कंडीशन लिखी हुई हैं, हाइपोथायरॉयडिज्म जहाँ पे आपकी थायराइड ग्लैंड जो है काम करना बंद कर रही है, हाइपरथायरॉयडिज्म जहाँ पे आपकी थायराइड ग्लैंड जो है बहुत ज़्यादा काम कर रही है, और एक है यूथायरॉयडिज्म जिसमें आपकी जो थायराइड ग्लैंड है वो मतलब ठीक ठीक काम कर रही है, अच्छा काम कर रही है। तो इसमें क्या है, यूथायरॉयडिज्म में क्या होता है कि आपको आयोडीन है प्रॉपर एडुकेट अमाउंट में फूड में चाहिए होता है। और यहाँ पे हाइपोथायरॉयडिज्म में जब आपका ग्लैंड काम करना कम कर दे तो इसका मतलब आपको आयोडीन रिच खाना चाहिए। फिर लिखा हुआ है हाइपरथायरॉयडिज्म, जब आपकी थायराइड ग्लैंड ज़्यादा काम करने लग जाए तो इसका मतलब क्या है, आपको क्या होना चाहिए कि आपको जो है आयोडीन की कंजम्पशन को थोड़ा सा कम करना है और वैसे ही आपको फूड खाना है, जैसे ब्रोकली वगैरह, कैबेज वगैरह आपको खाना है ताकि आपकी जो ग्लैंड है उसका फंक्शन कम हो जाए। समझ आया आप लोगों को? यस, बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। चलिए जी अगला बताइए फटाफट क्वेश्चन, अगला बताइए फटाफट question, who was the first satyagrahi of the personal satyagraha movement. यहाँ पे पर्सनल का मतलब क्या है, व्यक्तिगत। पर्सनल वर्ड का मतलब है व्यक्तिगत, exactly word is the individual, individual satyagraha, individual satyagraha, व्यक्तिगत सत्याग्रह, ठीक है। व्यक्तिगत सत्याग्रह जो हुआ था 1940-41 में स्टार्ट किया था और पावनार से स्टार्ट किया गया था, और इसमें जो है हर बंदा अपना अपना जो है सत्याग्रह कर रहा था। लेकिन जब सत्याग्रहियों को पकड़ा गया था उस टाइम पे पहले पर्सन जो पकड़े गए थे that was Acharya Vinoba Bhave. इसीलिए हम क्या कह देते हैं कि Acharya Vinoba Bhave is the person जिन्हों जो आपके व्यक्तिगत सत्याग्रह में फर्स्ट नंबर पे थे। बिल्कुल जी, सी ऑप्शन बनेगा आचार्य विनोबा भावे, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, ठीक है। Vinoba Bhave is the correct answer. और अगर आपसे पूछा कि दूसरे सत्याग्रही कौन थे, तो दूसरे सत्याग्रही पकड़े गए थे जो जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू जो है दूसरे सत्याग्रही थे जो पकड़े गए थे। क्लियर। सरोजनी नायडू लिखा हुआ है, सरोजनी नायडू जो है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहते हैं, भारत कोकिला। अगर आपको याद हो आईएनसी ने सेकंड मीटिंग में पार्टिसिपेट किया था राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, क्लियर, गोलमेज कॉन्फ्रेंस में लंदन के अंदर, तो वहां पे गांधी जी गए थे आईएनसी की साइड से, लेकिन लड़कियों को भी रिप्रेजेंट किसने किया था, वो सरोजनी नायडू ने किया था। सरोजनी नायडू जो हैं ये हमारे यूपी स्टेट की पहली लेडी गवर्नर थी, और अगर आपसे फीमेल पूछा पहली फीमेल गवर्नर तो भी आपका सरोजनी नायडू आंसर बनेगा। क्लियर हो गया आप लोगों को। 1925 के अंदर, 1925 के अंदर पहली महिला, पहली भारतीय महिला जो आईएनसी की प्रेसिडेंट बनी थी वो सरोजिनी नायडू थी। अगर वैसे पूछा कि पहली महिला बताओ तो एनी बेसेंट बनेगा। समझ आया आप लोगों को? पहली महिला पूछा तो एनी बेसेंट बनेगा 1917 में, पहली भारतीय पूछा 1925 में सरोजिनी नायडू, कानपुर सेशन था वो। क्लियर हो गया जी आपको। फिर आ गया जी सी राजगोपालाचार्य। सी राजगोपालाचार्य आपको पता होगा, बहुत बार डिस्कस किया हमने कि जब देश आजाद हुआ था लॉर्ड माउंटबेटन के बाद पहला गवर्नर जनरल जो हमारे आजाद भारत का कौन बनाया गया था, सी राजगोपालाचार्य। उसके बाद आप ऐसे भी कह सकते हैं the last governor general of free India that is C Rajagopalachari. पहला Indian governor general of free India मतलब पहला इंडियन जो है वो भी सी राजगोपालाचार्य बनेंगे। क्लियर हो गया जी। फिर लिखा हुआ है यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस के बारे में दो तीन फैक्ट आपको याद है। 1939 का सेशन, सॉरी 38 का और 39 का। 38 का जो था वो हरिपुरा सेशन था, 39 वाला त्रिपुरी सेशन था। त्रिपुरी सेशन इन्होंने हराया किसको था, गांधी जी के नॉमिनी को, जिसका नाम था पत्ताभी सीतारमैया। पत्ताभी सीतारमैया को हराया और इन्होंने जो है दो, दूसरी बार जो है प्रेसिडेंट बन गए आईएनसी के। गांधी जी के साथ डिफरेंसेस बढ़ने लगे थे तो इन्होंने छोड़ दिया और इन्होंने क्या किया, फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी जो है स्टार्ट कर ली। फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी 1939 में ही। क्लियर। फिर यहां से इंडिया से गए सिंगापुर। सिंगापुर में इन्होंने आईएनए आज़ाद हिंद फौज का निर्माण किया 1943 में सिंगापुर में। देन उसके बाद जो है वहाँ चलते गए चलते गए और देश के आज़ादी के लिए इन्होंने काम किया। और इन्होंने गांधी जी को क्या बोला था, फादर ऑफ नेशन, राष्ट्रपिता बोला था। समझ आया आप लोगों को? यस। तुम्हें समझ आ भी रहा है नहीं? बहुत बढ़िया दिनेश, बहुत बढ़िया भाई। अगर आपका एग्ज़ाम जो भी डीडीए वगैरह का जो एग्ज़ाम था, अगर आपको देखो मैं हमेशा आपको कहता हूँ जो बच्चा पढ़ेगा ना क्लास में उसका कल्याण होने वाला ही है, ठीक है। किसी को टफ लगेगा, किसी को अच्छा लगेगा। अभी यहाँ पे एक बच्चा बोल रहा है कि उसको जो है आसान लग रहा था, बाकी सारे टफ कह रहे थे। क्यों? क्योंकि हम हर चीज़ के लेवल को करते हैं। सुबह वाली क्लास ले लो, शाम वाली क्लास ले लो, ठीक है। अगर आप कर रहे हैं तो आपको फ़र्क पड़े, पड़ेगा। पेड कोर्स में आप पढ़ेंगे तो आपको एक अलग ज़िंदगी लगेगी, हाँ मेरी अलग ज़िंदगी चल रही है दूसरे लोगों से। क्यों चल रही है? क्योंकि वहाँ पे आपको डिस्ट्रैक्शन नहीं है जो यहाँ पे डिस्ट्रैक्शन होती है। समझ आया आप लोगों को? यस। चलिए जी आगे चलिए।
आचार्य विनोबा भावे जो हमने डिस्कस कर लिया जी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, फटाफट बताइए। Study of the factors that are responsible for the appearance of the particular disease is called. उन सभी कारकों का अध्ययन, अध्ययन जो एक विशेष बीमारी की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार होता है। तो बताना है जी आपको एक ऐसा फैक्टर जो आपकी एक पर्टिकुलर बीमारी के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल होता है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि आ, आपका जो कॉजेटिव एजेंट है वो कौन है, क्या होता है, that is called aetiology. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? <coughs> ए ऑप्शन बनेगा, aetiology is the correct answer. Answer is one option. Clear हो गया जी आपको? हाँ। और उसके बाद जो है आपका एपिडेमिक। एपिडेमिक का मतलब क्या होता है कि आपकी बीमारी जो है वो फैल चुकी है। एपिडेमिक का मतलब क्या हो गया कि जब बीमारी जो है पर्टिकुलर टाइम पे एक कम्युनिटी में फैल गई है, मतलब एक कंट्री में फैल गई, एपिडेमिक हो गया। अगर पूरे वर्ल्ड में फैल गई, जैसे कोविड नाइन्टीन चल रहा है, corona virus, that is called pandemic. Clear. और उसके बाद लिखा हुआ है एंडेमिक। एंडेमिक का मतलब एक सिंपल एरिया में, एक पर्टिकुलर एरिया में अगर हम बात करते हैं, एक सिंपल एरिया के अंदर बात करते हैं तो that is called endemic. Clear हो गया। फिर लिखा हुआ है यहाँ पे एपिडेमियोलॉजी। एपिडेमियोलॉजी क्या होता है? ये एक ऐसी साइंस है जिसमें ये एक ऐसी साइंस है जिसमें हम बात, हाँ, ये एक ऐसी साइंस है जिसमें हम बात करते हैं कि हाँ आपके कौन से ऐसे फैक्टर है, कौन सी ऐसी डिजीज़ है जो आपकी हेल्थ को इफेक्ट कर रही है और उसके लिए पॉजिटिव एजेंट क्या इंसिडेंस पड़ने वाला है, कैसे हम उसको ठीक करेंगे, वो सारा एपिडेमियोलॉजी में लिखा होता है। तो यहाँ पे उसने क्या बोला था कि एक फैक्टर जो है अपीयरेंस की बात चल रही है। यार एक हाई टच टच से ना बड़ा दिक्कत आती है। हम्म क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे, अपीयरेंस की बात कर रहा है कि एक पर्टिकुलर डिजीज की अपीयरेंस जो आपके फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं, that is called आपका इटियोलॉजी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। ठीक है जी, ए ऑप्शन बनने वाला है। तो यहाँ पे देखिए जी इटियोलॉजी, यहाँ पे आपकी कोई जीन्स रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं, वो बीमारी करेंगे, ठीक है, जिसमें आपके बहुत सारे जो है डिसफंक्शनिंग प्रॉपर तरीके से आपकी सेल डिसफंक्शन करेंगे और एट the end जो है आपके सेल डेथ भी प्रॉपर तरीके से हो सकती है। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। चलिए जी फटाफट बताइए, ये हमने अभी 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 जस्ट अभी हमने एक्सप्लेनेशन में डिस्कस किया था, कौन सी पार्टी जो है सुभाष चंद्र बोस जी ने 1939 में चलाई थी, जब वो कांग्रेस से आ, कांग्रेस से उन्होंने हाथ छोड़ लिया था, मतलब कांग्रेस से वो निकल गए थे। तो कौन सी जो पार्टी थी बताइए जी फटाफट, कौन सी पार्टी उन्होंने स्टार्ट करवाई थी? That is Forward Bloc Committee. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा, 1939। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है आज़ाद हिंद फौज, ये कहाँ कब बनाई थी? 43 में। कहाँ पे? सिंगापुर में। क्लियर हो गया आप लोगों को? और आंसर इसमें डी ऑप्शन बनने वाला है, ठीक है, और दैट्स इट, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। आज़ाद हिंद फौज ने हमारे देश की पहली स्टेट जो है आज़ाद करवाई थी, and that state was Andaman Nicobar Island. Andaman Nicobar Island, Andaman का नाम इन्होंने रखा था शहीद और निकोबार का नाम रखा था इन्होंने स्वराज। समझ आया आप लोगों को? ये आपको याद करना है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा जी आपका, फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी। ठीक है, so this is the All India Forward Bloc Committee, All India Forward Bloc Committee, Netaji Subhash Chandra Bose. जय हिंद का नारा, तुम मुझे खून दोगे मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इंडियन स्ट्रगल, ऑटोबायोग्राफी, सब कुछ इन्होंने लिखा हुआ है। चलिए जी अगला बताइए क्वेश्चन, फटाफट बताइए। <clears throat> पढ़ लो भाई पढ़ लो। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। इनमें से ऐसा कौन सा स्केड्यूल है जो आपकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस, आपकी जितनी भी आधिकारिक भाषाएं हैं, राजकीय भाषाएं हैं, उसमें हमें बताता है। जब हमारा संविधान बन चुका था, संविधान बना था हमारा 26 नवंबर 1949 को, तो उस टाइम पे हमारी भाषाएं को मान्यता मिली हुई थी 14 भाषाओं को। अगर आपसे पूछा जाए कि संविधान बनने के टाइम पे, और अब हमारी राजकीय भाषाएं कितनी हैं, अब हमारी टोटल हैं 22, 22 भाषाएं हैं हमारी अभी। और ये कौन से स्केड्यूल में लिखा गया है? ये लिखा गया है 8वें स्केड्यूल के अंदर। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? डी ऑप्शन बनेगा। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है 9 स्केड्यूल। 9 स्केड्यूल जो था, पहली अमेंडमेंट हुई थी, फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951, ठीक है, जिसमें आपका लैंड रिफॉर्म के लिए बात करी गई थी, जमींदारी प्रथा को खत्म किया गया था, लैंड रिफॉर्म क्लियर हो गया। सेवन स्केड्यूल लिखा गया है, सातवीं अनुसूची क्या थी, जिसमें आपकी लिस्ट बता रखी है, और लिस्ट भी कौन सी आपकी, centre list, state list, concurrent list, यानी कि आपकी जो है सेंटर वाली, केंद्र वाली, राज्य वाली और आपकी समवर्ती सूची, जिसमें आपके अलग अलग कानून बनते हैं। सेंटर वाला सेंटर पे कानून बनाता है, स्टेट वाला स्टेट पे, कंकरेंट में दोनों कानून बनाते हैं, समवर्ती सूची में सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। क्लियर। छठा स्केड्यूल लिखा गया है, छठे स्केड्यूल में क्या है, शेड्यूल्ड एरिया की आपकी एडमिनिस्ट्रेशन, शेड्यूल्ड एरिया की एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन वो चार राज्य हैं आपके, छः चार राज्य हैं छठे स्केड्यूल के अंदर, that is A T M M से आपको याद करना है। <clears throat> असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, ये आपकी सारी चीजें बात करता है यहाँ पे। क्लियर हो गया जी आपको। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, डी ऑप्शन बनेगा, दैट मीन्स एट स्केड्यूल, आठवीं अनुसूची में लिखा गया है। सो ये भाषाएं हैं जी आपकी आठवीं अनुसूची। अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है, <clears throat> इसको एक चीज याद रखनी है, क्या, ये वाली बोडो, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, ये चार भाषाएं बिल्कुल एंड में ऐड करी गई थी, बी उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस लास्ट में ऐड करी गई थी। और इसके लिए एक संशोधन हुआ था, वो कौन सा था, नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2003, ठीक है, ये राजकीय भाषाएं ऐड करी गई थी लास्ट में। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। चलिए जी आगे बताइए फटाफट। <clears throat> पेप्टाइड बॉन्ड जो बनता है वो किसमें बनता है? पेप्टाइड बॉन्ड, <clears throat> बताइए फटाफट, पेप्टाइड बॉन्ड जो है वो किसमें बनता है? फटाफट बताइए पेप्टाइड बॉन्ड किसमें बनता है? ये सबको पता होगा कि पेप्टाइड मतलब जो आपके अमीनो एसिड्स होते हैं, अमीनो एसिड जो बाइंड करते हैं, क्योंकि प्रोटीन किससे बनता है? अमीनो एसिड से, और अमीनो एसिड जो है एक दूसरे के साथ बाइंड कैसे करते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड से। और वो बॉन्ड जो है एक बनता है आपका अमीनो ग्रुप और आपका कार्बो, कार्बोक्साइल ग्रुप से। दैट मीन्स सी ऑप्शन बनेगा। C option is the correct answer, amino group and carboxyl group, answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। समझ आया? जब ये बनता है ना, जब ये बॉन्ड बनता है तो इसमें से पानी निकाला जाता है, वाटर निकल जाता है। क्लियर? वाटर निकल जाता है, दैट इज पेप्टाइड बॉन्ड। यहाँ पे देखिए, so this is the carboxyl group and this is the amino group. ये जब ज्वाइन कर रहे हैं ना, आपस में निकल रहे हैं, तो इसमें जो है, जो आपका ये बीच में बॉन्ड बन गया <clears throat> ये वाला, this is called peptide bond. और इसमें क्या रिमूव हुआ जी आपका? इसमें जो है पानी को रिमूव किया गया है, वाटर रिमूवल हुआ है यहाँ पे। समझ आया आप लोगों को? यस। चलिए, ये आपको पूछा नहीं जाएगा, मतलब ये ग्राफ दिखाओ, इमेज दिखाओ, बस आपको पता होना चाहिए कार्बोक्साइल ग्रुप और एक अमीनो ग्रुप। चलिए अगला बताइए। <coughs> एक नॉर्मल इंसान जो है एक मिनट में जब रेस्ट कंडीशन के ऊपर होता है तो एवरेज वो कितना सांस लेता है, उसका ब्रीदिंग रेट क्या होता है? ब्रीदिंग रेट को मापने के लिए, सांस को मापने के लिए एक मीटर होता है आपका, दैट इज कॉल्ड स्पायरोमीटर, जो आपका रेस्पिरेटरी रेट को मापता है। क्लियर? और एक मिनट में रेस्ट में आपका जो टाइम होता है दैट इज 15 टू 18, 15। ये आपको पता कैसे लग सकता है? अपने पेट को देखेंगे ना आप, क्योंकि सांस लेने में पेट हिल रहा होता है आपका, ठीक है, तो उससे कंसीडर किया जाता है। डॉक्टर भी ऐसे थोड़ा कि हाँ, मतलब डॉक्टर को अगर उसके पास स्पायरोमीटर नहीं है तो कैसे देख सकता है, वो जस्ट उसके पेशेंट के ना पेट को देखता है कितनी बार हिल रहा है, दैट मीन्स वो एक मिनट में पता लग जाता है कि हाँ इसकी रेस्पिरेशन रेट क्या है। क्लियर? और दूसरा आपका इंस्ट्रूमेंट है क्या, दैट इज स्पायरोमीटर, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, 15 से 18। तो ये एज ग्रुप लिखा हुआ है जी, जैसे कि आपका लेस देन 1 ईयर, एक, एक साल से छोटा बच्चा है तो उसका 30 से 40 होगा, 1 से 2 साल का बच्चा है 25 से 35 होगा, 2 से 5 साल का बच्चा है 25 से 30 होगा, 5 साल से 12 साल का बच्चा है तो 20 से 25 रेस्पिरेटरी रेट होगा, ग्रेटर देन 12 है 12 से 20 होगा। तो वही मैंने आपको बताया है कि 15 से 18 के बीच में आएगा। समझ आया आप लोगों को? यस। चलिए जी अगला बताइए फटाफट, शाबाश, अगला बताइए। Economic drain of India during British imperialism was propounded by. देखिए जी क्या होता था कि इंपीरियलिज्म का मतलब क्या होता है? इंपीरियलिज्म का मतलब होता है कि जैसे आ, अंग्रेज थे, अंग्रेज आते थे, अंग्रेज रूल करते थे, वहाँ पे अपने लोगों को छोड़ जाते थे, यानी कि वहाँ पे कॉलोनी बना लेते थे, ठीक है। वहाँ पे कॉलोनी बनेंगे, रूल करेंगे और रहेंगे और अपना बिजनेस करेंगे। That is called imperialism. अब इंपीरियलिज्म क्या होता था कि प्रॉपर तरीके से आपके देश में से पैसा जो है निकाला जा रहा था, चाहे वो आपका सैलरी सैलरी के कॉन्टेक्स्ट में हो, चाहे छूट के कॉन्टेक्स्ट में हो, किसी भी चीज़ के कॉन्टेक्स्ट में। तो आपका इकोनॉमिक ड्रेन हो रहा था, ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा था, हमारे देश से पैसा बाहर जा रहा है, जिसे आप ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी भी कहते हैं। और ये किसने दी थी? दादा भाई नौरोजी ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। Yes, Dadabhai Naoroji is the correct answer. बिल्कुल, चलो मैं इधर हो जाया करूंगा। Dadabhai Naoroji is the correct answer. Dadabhai Naoroji ने एक पुस्तक कौन सी लिखी थी? Poverty and un British rule in India, poverty and un British rule in India, ठीक है, ये आपको याद करना है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने एक अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी, my experiment with truth, my experiment with truth. Harijan newspaper, Young India newspaper इन्होंने लिखा है। Jawaharlal Nehru discovery of India, ठीक है। आरसी दत्त जो है आपकी economic history of India, economic history of India RC Dutt ने लिखी है। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो दीज आर द फैक्ट. तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ये हैं जी the grand old man of India, grand old man of India. Clear, याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, grand old man of India. इनके बारे में एक क्वेश्चन और मैंने डाला है इसी लेक्चर के अंदर, वहां पे मैं इनको और भी चार पांच पॉइंट जो मैंने आपको बताने थे वहीं पे बताऊंगा आपको, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या है। पहला साइंटिफिक एस्टिमेट जो है नेशनल इनकम का किसने दिया था? साइंटिफिक एस्टिमेट जो है नेशनल इनकम का किसने दिया था, बताइए। देखिए जी क्वेश्चन ध्यान से समझना है। अगर ये पूछता कि पहली बार नेशनल इनकम किसने कैलकुलेट करी थी तो उसका आंसर क्या बनता आपका? दादा भाई नौरोजी। समझ आया? लेकिन यहां पे क्या वर्ड लिखा है उसने? Scientific estimate. साइंटिफिक एस्टिमेट का मतलब क्या होता है? यहां पे दो चीजों को कंसीडर किया गया, एक तो आपके एग्रीकल्चर सेक्टर को, कृषि वाले को, और एक आपके कॉर्पोरेट सेक्टर को, ठीक है। ये सेक्टर को कंसीडर किया गया, जिसके कारण जो है ये आपका मतलब साइंटिफिक तरीका बना। और ये किसने स्टार्ट किया था? That is professor V K R Rao ने स्टार्ट किया था। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। समझ आया आप लोगों को? और ये भाई इसमें सी नहीं आएगा, इसमें ए ऑप्शन बनेगा। V K R Rao is the correct answer. Scientific तरीके से नेशनल इनकम इन्होंने कैलकुलेट करी थी, वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर? यहां पे लिखा हुआ है जी S D Tendulkar. Tendulkar committee जो थी वो पॉवर्टी के लिए थी, गरीबी के लिए। क्लियर? मनमोहन सिंह जब हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे तो इनके टाइम पे उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर क्या हुआ था? एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, liberalisation, privatisation, globalisation. Manmohan Singh prime finance minister थे उस टाइम पे, और PV Narasimha Rao was the PV Narasimha Rao was the prime minister at that time. Clear हो गया आप लोगों को? इसमें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? प्रोफेसर वी के आर राव। और यहाँ पे दादा भाई नौरोजी के लिए मैंने आपको बताया था, तो मैं आपको यहाँ पे फैक्ट बताऊंगा इनका क्या कि जो दादा भाई नौरोजी हैं ये क्या कहलाते हैं? The grand old man of India. Clear? और प्रोफेसर थे मैथमेटिक्स के, और इन्होंने जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को इस्टेब्लिश करने में भी बहुत बड़ा साथ दिया। और पहली बार 1906 के सेशन के अंदर, कलकत्ता सेशन के अंदर इन्होंने वर्ड यूज किया था स्वराज। और ये ब्रिटिश पहले इंडियन जो British parliament house of common में इलेक्ट हुए थे अठारह सौ बानवे में। कहां से इलेक्ट हुए थे? फिंसबरी से। कहां से? फिंसबरी से। क्लियर? और पार्टी का नाम क्या था? लिबरल पार्टी था। लिबरल पार्टी याद रखना इंपॉर्टेंट है। इन्होंने poverty and un British rule India पुस्तक लिखी है, और प्लस इन्होंने एक पेपर, एक लिखी थी रस्त गोफ्तार। रस्त गोफ्तार भी इनका है जी पेपर, ठीक है, याद रखिए। क्लियर हो गया आप लोगों को? So this is the that is the Dadabhai Naoroji. Next बताइए जी, फटाफट बताइए, जल्दी बताइए फटाफट। इनमें से कौन सी ऐसी डिजीज है जो वायरल डिजीज है? वायरल विष आ, क्या कहते हैं इसको, विषाणु, ठीक है। बेरी बेरी जो होती है विटामिन बी वन की कमी से होती है, जिसे आप कहते हैं थियामिन। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। और सिफिलिस जो होती है बैक्टीरियल होती है। बैक्टीरियल, बैक्टीरियल में कौन सा बैक्टीरिया? ट्रेपोनीमा पैलिडम। और रिकेट्स जो होती है ये होती है भाई आपकी कैल्शियम की कमी के कारण, विटामिन डी की कमी के कारण। क्लियर? मीजल जो होता है ये होता है भाई आपका वायरस, वायरस। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनने वाला है। B option is the correct answer. देखो भाई बी बनेगा, गलतियां मत करो, गलतियां कर रहे हो जो बिना सोचे समझे आप आंसर लगा रहे हो। इसमें रिबोला वायरस होता है, रिबोला वायरस होता है, ध्यान से पढ़ के करो, फालतू में फटाफट मत करो, गलतियां हो रही हैं आप लोगों की। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। यहाँ पे देखिए जी मीजल्स का जो वायरस है वो कैसे इन्फेक्ट करता है। आपने जो एयरबॉर्न पार्टिकल्स हैं, जैसे खांसी ली आपके एयरबॉर्न पार्टिकल गए, तभी जो कोविड नाइन्टीन है वो भी ऐसी ही है कि अगर आपने मुंह ढका नहीं हुआ, आप खांसी कर रहे हो, किसी ऊपर डाल दी एंड उसके ड्रॉपलेट्स गए, वायरस अंदर चला जाएगा, ठीक है। और आपकी जो है इसमें कॉम्प्लिकेशन जो है मीजल्स के अंदर बहुत सारी हो सकती हैं, जैसे कि ब्लाइंडनेस, ब्रेन का ब्रेन सूज सकता है आपका, निमोनिया, डायरिया, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है, इवन डेथ भी हो सकती है यहाँ पे। क्लियर? याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, दैट इज कॉल्ड मीजल्स. चलिए जी अगला बताइए फटाफट फटाफट बताइए। ब्लड प्रेशर को मेजर करना है ह्यूमंस के अंदर, ब्लड प्रेशर को, बीपी को मेजर करते हैं, तो इसमें बीपी को मेजर करने वाला इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? देखिए जी जो इंस्ट्रूमेंट है इसको डिस्कवर किसने किया था, इनका नाम तो बहुत बड़ा है लेकिन कार्ल रिटर याद कर लो बस, क्योंकि छोटा नाम याद करो, कोई नाम बहुत बड़ा है इनका, कार्ल रिटर वर्ड याद कर लो, ठीक है। और ये इंस्ट्रूमेंट है आपका कौन सा, स्फाइग्मोमैनोमीटर। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और जब भी ब्लड प्रेशर मापा जाता है वो कहां से, धमनियों से मापा जाता है, आर्टरी से मापा जाता है।
आर्टरी धमनी से, ठीक है। और हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80। अब ये 120 क्या होता है? दैट इज कॉल्ड सिस्टोल, और दूसरा 80 वाला क्या होता है? डायस्टोल, ठीक है, याद रखिए। मैनोमीटर जो होता है ये लिक्विड का प्रेशर को मापता है, लिक्विड के दाब को। स्टेथोस्कोप जो होता है आपका, स्टेथोस्कोप जो होता है हार्ट बीट वगैरह को चेक करने के लिए, पल्स रेट वगैरह चेक, हार्ट रेट को चेक करने के लिए। बैरोमीटर जो होता है ये हमारा वायुमंडल दाब को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए। बैरोमीटर के फाउंडर, इन्वेंटर का नाम पूछा जाता है Torricelli. Torricelli is the name, clear. और वन मोर इज द कि अगर बैरोमीटर की रीडिंग एकदम से नीचे गिर जाती है तो वो क्या आ जाएगा? तूफान आ जाएगा, ठीक है। अगर नीचे धीरे धीरे नीचे गिर रही है तो इसका मतलब बारिश होने वाली है। अगर धीरे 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 ऊपर उठ रही है तो इसका मतलब आसमान साफ है। समझ आया? So these are the factor जो आपको पढ़ने हैं यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा जी आपका? ए ऑप्शन बनेगा, sphygmomanometer is the correct answer. तो इस तरीके से होता है जी आपका। मैंने आपको क्या बताया था, आर्टरी, ब्रैकियल आर्टरी बोलते हैं, लेकिन आपको नाम वैसे पूछा पूछते नहीं है। अच्छा, कई बार लोग ना मेरे से ये भी पूछते हैं और आपको पता होना चाहिए, अगर किसी के हाथ नहीं है, अगर किसी के हाथ नहीं है तो उसका बीपी कैसे मापेंगे? भाई टांगों में भी आपकी एक आर्टरी होती है यहाँ पे, ठीक है। तो टांगों में भी, या फिर कहेंगे टांग नहीं है तो कैसे, ये बहुत सारी चीज़ें हैं आपकी बॉडी के अंदर, बहुत सारी आर्टरीज हैं जहाँ से चीज़ों को हम देख सकते हैं। क्लियर, ध्यान रखना। ब्रेकियल आर्टरी को हम चेक कर सकते हैं यहाँ पे। क्लियर हो गया जी आपका। चलिए चलिए जी, जल्दी जल्दी बताइए, ऐसा कौन सा गवर्नर जनरल है ब्रिटिश इंडिया का जिसने ट्रिपल अलायंस बनाई थी टीपू सुल्तान के अगेंस्ट? टीपू सुल्तान के अगेंस्ट जो है अलायंस बना के जो है इन्होंने लड़ा था, जिसमें तीन अलायंस थी, इंग्लिश थे, निज़ाम ऑफ हैदराबाद था, निज़ाम ऑफ हैदराबाद और मराठा। इन तीनों अलायंसेस को मिला के इन तीनों, ये तीनों लोग जो हैं टीपू सुल्तान के अगेंस्ट थे। और ये इंग्लिश में कौन बंदा आया था? That was Lord Cornwallis. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा, Lord Cornwallis is the correct answer. समझ आया आप लोगों को? ठीक है, ए ऑप्शन बनेगा जी, Lord Cornwallis is the correct answer. Lord Cornwallis वही पर्सन है जिन्होंने परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, जाने के आपका बंगाल का स्थायी बंदोबस्त इन्होंने स्टार्ट किया था, और जिसे आप जमींदारी प्रथा भी आप कहते हैं। इनको बोला जाता है the father of civil services in India. Civil सेवाओं की जो परीक्षा है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस लेके आए थे हमारे देश में। लॉर्ड मिंटो, आपने याद होगा मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म याद किया था उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नौ के अंदर, सेपरेट इलेक्टोरेट जब बात करी गई थी लॉर्ड मिंटो थे। लॉर्ड वेलेस्ले, वेलेस्ले ने क्या किया था? सहायक संधि, सब्सिडरी अलायंस, ये कब स्टार्ट किया था? 1793 के अंदर, जो पहली स्टेट आपकी ऐड करी गई थी दैट वाज हैदराबाद, जो इसके अंदर सहायक संधि के अंदर आई थी। Lord Warren Hasting, Warren Hasting कौन है? वॉरेन हास्टिंग जो है वो आपके जिन्होंने रेगुलेटिंग एक्ट, 1773 चलाया था। सुप्रीम कोर्ट बनी थी चौहत्तर के अंदर, 74 के अंदर अकॉर्डिंग टू द एक्ट 1773, और ड्यूअल गवर्नमेंट इन्होंने खत्म करवाई थी, ठीक है। These are the important factor. Clear हो गया जी आप लोगों को? तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनने वाला है। बॉल हमने डिस्कस कर लिया जी लॉर्ड कॉर्नवालिस जिसने परमानेंट सेटलमेंट स्टार्ट करी थी, लॉर्ड वेलेस्ले। अच्छा एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, आ, मैंने अभी आपको बोला था सब्सिडरी अलायंस, सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि, मैंने उसमें शायद 1793 बोला है, उसको करेक्ट करके आप 1798 लिखेंगे। सत्रह सौ अठानवे में स्टार्ट किया था उसने सहायक संधि। क्लियर। वॉरेन हास्टिंग वही है जी जिसने पहली बार आपका रेगुलेटिंग एक्ट दिया था, और ये पहले गवर्नर जनरल इंडिया हैं, गवर्नर जनरल हैं हमारे इंडिया के अंदर। बेंटिक जो है ये कौन है पर्सन जिसने इंग्लिश एजुकेशन लगाई और सती प्रथा को खत्म करवाया। लॉर्ड डलहौजी जिसने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स हड़प नीति के सिद्धांत स्टार्ट किए थे, जिसमें आपकी Satara was the first state. Canning जिसके टाइम पे जो है आपका अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट हुआ था। लॉर्ड मायो जिसने पहली बार जो है आपका फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन के लिए बात करी थी, और ये वो पर्सन है जिसको, जिसको सेलुलर जेल यानी कि अंडमान निकोबार के अंदर जो आपकी काले पानी की जेल होती थी वहां पे किसी अफगान ने मार दिया था, ठीक है। तो these are the important factor जो आपको याद रखने हैं, these are the important factor. Next देखिए जी क्या कहता है क्वेश्चन, ध्यान से समझिए क्या कहता है। हाँ बिल्कुल जी, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आपका जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डाइसेंट्री कर देते हैं वो क्या होता है। डाइ डाइसेंट्री जिसे पे, पेशिच कहते हैं, इसका मतलब क्या है कि आपकी जो वॉशरूम जाते हो ना आप, वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता, डिफिकेशन जो है प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती, मल परित्याग प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता, आपकी बॉडी के अंदर जो है एक जो है इनकम्प्लीट डिफिकेशन देखने को आपको मिलती है, और जिसमें आपका इसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है that is called Shigella, Shigella जिसे हम कहते हैं, बी ऑप्शन बनेगा। क्लियर। इसके अलावा अमीबा हिस्टोलिटिका भी होता है, इसके अलावा अमीबा हिस्टोलिटिका भी देखने को आपको मिलता है जो आपका ये डाइसेंट्री वगैरह करता है। क्लियर। और इसमें लिखा हुआ है साल्मोनेला, साल्मोनेला टाइफी आपने सुना होगा, जिसमें हमने किया था टाइफॉइड करता है, और इसके लिए टेस्ट कौन सा है, Widal test. Clear. Leishmania, Leishmania जो प्रॉब्लम होती है ये आपकी पैरासाइट के कारण होती है, पैरासाइट के कारण। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस। और इसमें जो पॉजिटिव एजेंट होता है that was sand fly, sand fly. Plasmodium, Plasmodium जो है आपका मलेरिया, मलेरिया करता है। मलेरिया प्रोटोजोल जो डिजीज है आपकी प्लाज्मोडियम के कारण देखने को आपको मिलती है। बिल्कुल जी, अगर आपसे पूछा कि मलेरिया को फैलाता कौन है, देन आप कहेंगे कि मच्छर फैलाता है, फीमेल एनोफिलीज। और मलेरिया के अंदर आपके दो सेल के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, एक आरबीसीज के ऊपर और एक लीवर के ऊपर। समझ आया आप लोगों को? तो ये फैक्टर आपको याद रखने हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, Shigella is the correct answer. और यहाँ पे बहुत सारी जो है आपके पॉजिटिव एजेंट है, कंपाइलोबैक्टर है, एंटामीबा हिस्टोलिटिका है, साल्मोनेला है, शीजेला है। So these are the causative agent जो आपका प्रॉपर तरीके से ये करते हैं। और ये कैसे होता है, अगर आप अनकुक्ड अनकुक्ड फूड खाते हो, सैलेड वगैरह खाते हो, तो ये प्रॉब्लम होने लग जाती है आप लोगों को, ठीक है। चलिए जी अगला बताइए फटाफट।
इन्वायरमेंट के लिए जाने के हमारे पर्यावरण को बचाने के लिए इनमें से कौन सी इंटरनेशनल एजेंसी है? पर्यावरण को बचाने के लिए इनमें से कौन सी आपकी एजेंसी है? फटाफट बताना है इसका आंसर। पर्यावरण को बचाने के लिए देखिए जी, नासा की अगर बात करें तो स्पेस सेंटर है यूएस का, नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? वॉशिंगटन के अंदर। और जिम ब्रेंडनस्टीन, जिम ब्रेंडनस्टीन जो है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं नासा के। क्लियर। ग्रीन पीस की अगर मैं बात करता हूँ, ग्रीन पीस एक जगह है नीदरलैंड के अंदर जो आपकी बात करती है किसके लिए? आपके इन्वायरमेंट के लिए। तो आंसर इसमें पहले तो आपका क्या बन जाएगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा। यूएनओ की अगर मैं बात करता हूं तो 24 अक्टूबर 1945 में बना था और ये पूरे विश्व को शांतिपूर्वक बनाने के लिए यूएनओ का काम होता है। चिपको मूवमेंट आपको याद होगी उत्तराखंड में करी गई थी 1973 में। Sunderlal Bahuguna was the person जिन्होंने ये स्टार्ट किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आपका? थर्ड ऑप्शन बनेगा, that is Green Peace is the correct answer. So this is the Green Peace organisation जो आपकी नीदरलैंड के अंदर है, एम्स्टर्डम के अंदर, नीदरलैंड के अंदर एम्स्टर्डम के अंदर है, इसके ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और इन्वायरमेंट के साथ आपको रिलेटेड आपको दो तीन चीजें याद करो। एक आप याद करो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, ये कब आया था? 1986 के अंदर, ठीक है। एक याद करो wild life protection act, wild life protection act याद करो, ठीक है, ये आया था 1972 में। हमारे देश में इन्वायरमेंट इश्यूज को सॉल्व करने के लिए एनजीटी बनाई गई है, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल 2010 में बनी थी और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? दिल्ली के अंदर हैं और रीजनल हेडक्वार्टर तो बहुत सारे हैं। अब आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे जो एनजीटी के चेयरपर्सन हैं, एनजीटी के चेयरपर्सन का नाम कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि क्या नाम है एनजीटी के चेयरपर्सन का। क्लियर हो गया आप लोगों को? चलिए जी अगला बताइए फटाफट। Headquarter of European Union is situated in, European Union के हेडक्वार्टर यहाँ पे कहाँ पे हैं? यूरोपियन यूनियन जो है आपकी यूरोप के देश जिसमें आपके 27 कंट्रीज हैं, 27 कंट्री हैं और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, ब्रसेल्स बेल्जियम के अंदर। पेरिस के अंदर हेडक्वार्टर किसके हैं? यूनेस्को के, यूनेस्को के हेडक्वार्टर हैं। क्लियर। और, और दूसरा हेडक्वार्टर है ओईसीडी का, Organisation for Economic and Cooperation Development, वो भी कहाँ पे है? पेरिस फ्रांस के अंदर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Brussels is the correct answer, Brussels, answer is C option. चलिए जी अगला बताइए, फटाफट बताइए। ब्रिज एक टेक्निक होती है कौन सी गेम के अंदर? ब्रिज एक टेक्निक होती है कौन सी गेम के अंदर? सो मैं आपको दिखाता हूं पहले तो ब्रिज टेक्निक क्या होती है। इस तरीके से होता है जहां जब किसी एक पर्सन का जो रेसलर होता है उसका सर नीचे है और ये प्रॉपर तरीके से अपना पूरा आ, मतलब प्रेशर लगा रहा है इसको, इसकी जो मतलब छाती है उसको मतलब पीठ को नीचे लगाने के लिए, तब ताकि जो इसको आ, जो मिल जाए, आई मीन उसे स्कोर मिल जाए, ठीक है। So this is called, this is called आपका ब्रिज, ठीक है। सो ये कहाँ पे हो गया भाई आपका? रेसलिंग के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, wrestling is the correct answer. और इसके अलावा बाउट, ठीक है, फ्री स्टाइल, near fall. So these are the words जो आपके रेसलिंग के साथ एसोसिएटेड करते हैं। समझ आया आप लोगों को? यस, ये भी आपके वर्ड जो हैं रेसलिंग के साथ लगते हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, B option, this is the, this is the आपका दैट इज ब्रिज। नेक्स्ट बताइए जी, क्लोज्ड इकोनॉमी, बंद अर्थव्यवस्था का मतलब क्या होता है? मैंने बहुत बार ये क्वेश्चन आपको करवाया है, आपको याद भी करवाया है कैसे याद करना है। इकोनॉमी मतलब अर्थव्यवस्था, जहां पे लेन देन चल रहा है, अगर वो ओपन है, ओपन का मतलब दुकानें खुली हुई हैं, आप वहां पे सेल परचेज कर सकते हो। क्लोज का मतलब दुकानें बंद हो चुकी हैं, इसका मतलब वहां पे आप सेल परचेज नहीं कर पाएंगे। सो ऐसा ही हमारे देश में अगर कोई देश, अगर कोई देश, देश की बात कर रहा हूं, अगर कोई देश जो है आपका लेन देन कर रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहा है, तो दैट इज कॉल्ड आपका ओपन। लेकिन जब यहाँ पे क्लोज वर्ड आ गया तो इसका मतलब ना तो वो देश कोई लेन देन कर रहा है ना कुछ भी ट्रेड वगैरह कुछ नहीं कर रहा। तो क्लोज इकोनॉमी का मतलब क्या हो गया? Neither export nor nor import. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। क्लियर हो गया जी आपको? यस, फटाफट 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 आंसर आने चाहिए आपके। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, क्लोज इकोनॉमी। क्लियर? सो यहाँ पे देखिए जी, no import, no aid, no export, isolation, कोई भी जो है आपका कुछ भी तरीके से नहीं हो रहा, अपना कुछ भी लेना देना किसी के साथ नहीं है, अपने लिए खुद काम कर रहे हैं। This is called closed economy. चलिए जी अगला बताइए फटाफट, अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट क्या कहता है। क्वेश्चन क्या कहता है, पहली बार डायार्की जो है, द्वैशासन की चीजें, वो प्रोविंसेस के अंदर, प्रांतों के अंदर जो है कब लाई गई थी? ये ये क्या है, इट्स द्वैशासन, द्वैशासन का जो नियम है आपका, ये परिचय कब दिया गया था प्रांतों के अंदर। क्लियर हो गया। अब द्वैशासन का मतलब क्या होता है, दो चीजें, दो चीजें मतलब क्या है, एक तो आपका रिजर्व सब्जेक्ट है, एक आपका ट्रांसफर सब्जेक्ट है। रिजर्व का मतलब जो किसके पास रहेगा, गवर्नर जनरल के पास, जैसे आपका फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस, ऐसी वैसी चीजें। और उसके बाद जो है आपका जो ट्रांसफर सब्जेक्ट हैं वो आपके इंडियंस को मिल गए, लेकिन इंडियंस को भी ऐसे कभी भी वो ट्रांसफर करके क्या है, कहाँ पे आ सकता है, गवर्नर जनरल इंडिया के पास आ सकता है। तो वो सबसे पहली बार कब बात करी गई थी, उन्नीस से उन्नीस के एक्ट के अंदर, the government of India act 1919 के अंदर पहली बार बात करी गई थी डायआर्की प्रोविंसेस के अंदर। यहां पे ध्यान रखना, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा। अगर उसने बोला कि डायआर्की जो है ये प्रोविंसेस के अंदर, प्रांतों के अंदर खत्म कब करी गई थी, तो आपका आंसर बनेगा 1935। जब उसने पूछा कि खत्म कहां पे कब करी गई थी प्रांतों के अंदर, याद रखना प्रांत वर्ड आना चाहिए, प्रोविंसेस आना चाहिए, देन आपका आंसर बनेगा 1935 जब खत्म करी गई थी। अगर उन्होंने पूछा कि द्वय शासन डायआर्की जो है सेंटर में जाने के केंद्र में कब लेके आए गए थे, तो आपका आंसर बनेगा 1935।
समझ आया? ध्यान रखना इस चीज का। प्रांतों में लगाई कब गई? 1919 के अंदर। हटाई कब गई? 1935 के अंदर। लेकिन केंद्र में हमने डायआर्की लगा दी 1935 के अंदर, ये आपको याद रखना है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। काउंसिल एक्ट 1892, जहां पे आपके अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट इलेक्शंस जहां पे पहली बार हुए थे। 1909 का पॉइंट क्या था? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, जहां पे हिंदू हिंदू मुसलमान मुसलमान की बात करी गई थी, सेपरेट इलेक्टोरेट की बात करी गई थी। 1935 का एक्ट ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि हमारे संविधान का 75% हिस्सा, 3/4 हिस्सा हमने कहाँ से लिया है? आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है। 35 के एक्ट के लिए जवाहरलाल नेहरू जी ने एक स्टेटमेंट बोली थी कि ये नया एक्ट है स्लेवरी का, जाने कि हमें गुलाम बनाने के लिए दोबारा से नया कानून लेके आया गया है, और वो कौन सा है? 1935 का एक्ट है। क्लियर हो गया आप लोगों को? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा, government of India act 1919। Clear. और इसको हम और क्या कहते हैं? मोंटेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म भी इसको कहा जाता है। क्या कहते हैं हम? मोंटेक्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहा जाता है, जहां पे आपके दो सब्जेक्ट डाले गए थे, ट्रांसफर्ड और रिजर्व, जो मैंने आपको बताया है। और पहली बार बाइकैमरलिज्म, यानी कि अपर हाउस, उच्च सदन और नीचे सदन की यहाँ पे पहली बार बात करी गई थी। 50% सीटें जो हैं आपके वाइसरॉय एग्जीक्यूटिव काउंसिल की जो थी वो इंडियंस को दी जाएंगी। पहली बार यहाँ पे हुआ कि 50% हिस्सा जो है हमारे इंडियंस का होगा। क्लियर। 1919 का एक्ट था ये। चलिए जी अगला बताइए फटाफट, अगला बताइए, इसका आंसर बताइए। The Indian Institute of Chemical Technology जो है आपका कहाँ पे है? केमिकल टेक्नोलॉजी जो है आपका कहाँ पे है? Indian Institute of Chemical Technology जो है आपका कहाँ पे है? केमिकल के लिए रासायनिक प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी का भारतीय संस्थान कहाँ पे है? That is in the Hyderabad. कहाँ पे है? हैदराबाद। और ये किसके अंडर आता है? CSIR के अंदर, Council of Scientific and Industrial Research के अंडर आता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर। क्लियर हो गया। केमिकल से मेरे दिमाग में एक चीज याद आई, क्या? कि फार्मास्यूटिकल, आपको पता है फार्मास्यूटिकल यानी कि मेडिसिन वगैरह, ठीक है। फार्मास्यूटिकल जो होती हैं ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती हैं? ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। आप आप कहेंगे कि हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर आ जाएगी, नहीं, हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर ना आके ये कहाँ पे आती है? ये आपकी आती है department of chemical and fertiliser, department of chemical and fertiliser के अंदर आती है। ये ध्यान रखना, जितनी भी मेडिसिन वगैरह का कॉन्सेप्ट है वो केमिकल और फर्टिलाइजर के बीच में आता है। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा जी, C option is the right answer. इसका आंसर बताइए जी फटाफट, फटाफट बताइए इसका आंसर। क्वेश्चन है, इनमें से ट्राइब्स हैं और उनके राज्य हैं, ट्राइब्स हैं और उनके राज्य हैं कि मतलब आ, कौन सी करेक्ट नहीं है, कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है बोल रहा है, ठीक है, यहाँ रखिए। बिल्स जो हैं वो गुजरात के अंदर हैं, ये पॉइंट सही है जी। उसके बाद लिखा है गदी, that is in the Himachal Pradesh, ये भी सही है।
कोटा तमिलनाडु के अंदर, ये भी आपका पॉइंट सही है। टोडास जो आपके केरल के अंदर हैं, ये आपका पॉइंट गलत है। टोडास जो हैं आपके कहाँ पे हैं, तमिलनाडु के अंदर हैं। टोडास जो हैं वो कहाँ पे हैं, तमिलनाडु के अंदर हैं। समझ आ गया आप लोगों को? यस, तमिलनाडु के अंदर हैं। अगर अब केरल की बात पूछी जाए, केरल के अंदर जो है जैसे कुरुम्ब्स, केरल के अंदर जो है कुरुम्ब्स हैं, कुरुम्ब। क्लियर हो गया आप लोगों को? यस, आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा जी, बिल्कुल जी डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Toda Kerala is the correct answer, ये सही नहीं है। चलिए जी अगला बताइए, ये तो फटाफट बता दोगे। म्यूजिक के लिए आपका जो है वेद कौन सा था? म्यूजिक के लिए जो वेद है वो कौन सा था? फटाफट बताइए, म्यूजिक के लिए वेद जो है आपका कौन सा था? बिल्कुल जी बिल्कुल, यहां पे मैं सारे बता देता हूं। यजुर्वेद जो था, यजुर्वेद जो है आपका सेक्रीफाइस के लिए था, जाने कि जहां पे आप बलिदान वगैरह देते हैं। अथर्ववेद जो था आपका जैसे ब्लैक मैजिक, काला जादू वगैरह, ठीक है। सामवेद जो है ये आपका म्यूजिक के लिए है। पुरुष सूक्ता ये आपका ऋग्वेद है जी, ऋग्वेद का दसवां चैप्टर, दसवां मंडल, उसमें पुरुष सूक्ता मंडल कहते हैं उसको, जिसमें आपका वर्ण सिस्टम, जहां पे आपकी कास्ट के बारे में लिखा हुआ है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये सारी चीजें लिखी गई हैं। तो इसका आंसर क्या बनने वाला है, सामवेद बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे सामवेद को पढ़ने वाला पंडित, यानी कि पहले तो हम देखते हैं ऋग्वेद को पढ़ने वाला पंडित कौन होता है, दैट इज होत्री। और सामवेद को पढ़ने वाला उद्गात्री, ठीक है। और उसके बाद आ गया यजुर्वेद को पढ़ने वाला पंडित जो है आपका अध्वर्यु, अध्वर्यु। क्लियर हो गया आप लोगों को? So these are the important facts जो आपको याद रखने हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, that means Samaveda is the correct answer Indian music के लिए, ठीक है। So this is the Samaveda and this is the music जो भी आपका लिखा गया है, this is the Samaveda. Clear, holy songs. Next बताइए जी, बताइए फटाफट क्वेश्चन बोलिए। देखिए देखिए क्या कह रहा है, ये गूगा डांस जो है वो कहाँ का है, गूगा डांस कहाँ का है, बताइए जी, ठीक है। देखिए जी गूगा डांस देखते हैं पहले कहाँ का है। हिमाचल प्रदेश का जो फेमस डांस है that is called Nati, Nati dance बड़ा फेमस है यहाँ पे, ठीक है। और सिक्किम का जो है, सिक्किम का that is Rechungma, Rechungma dance form बड़ा फेमस है। और यहाँ पे भूतिया, भूतिया फोक डांस भी बड़ा फेमस है। क्लियर। हरियाणा के अंदर बिल्कुल जी, हरियाणा के अंदर जो है आपका गूगा डांस देखने को आपको मिलता है। और प्लस उसके बाद लिखा हुआ है जी आपका गुजरात, गुजरात के अंदर तो है जैसे गरबा हो गया, गरबा, टिप्पणी, So these are the dance forms, clear. Dandiya, बिल्कुल जी, ये गुजरात के अंदर है, तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनने वाला है, Haryana is the correct answer, yes, ठीक है। और यहाँ पे घूमर भी होता है हरियाणा के अंदर, और धमाल, धामल, धमल जो भी होता है, ठीक है। So these are the dance forms in the आपकी स्टेट्स के अंदर। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन। अगला बताइए जी question, UN commission on human rights के लिए इनमें से ऐसी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको रिप्लेस किया गया था? UN commission on human rights को रिप्लेस किसने किया था? जैसे सेक्रेटेरिएट है, ट्रस्टीशिप काउंसिल है, इकोनॉमिक सोशल काउंसिल है, ये पहला, तीसरा, चौथा, ये तो यूएन के पार्ट हैं, यूएन के पार्ट हैं, लेकिन यहाँ पे ह्यूमन राइट्स के लिए बात करता है तो इसका मतलब आंसर इसमें क्या बनेगा? दैट मींस बी ऑप्शन बनेगा, मानवाधिकार परिषद। B option is the correct answer, yes, B option. 2006 में इसको रिप्लेस किया गया था, 2006 में। और आपको पता होना चाहिए हमारा human rights day, world human rights day, that is tenth of December, दस दस दिसंबर को होता है हमारा ह्यूमन राइट्स डे। क्लियर हो गया आप लोगों को? आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा जी, B option is the correct answer, B option. Next बताइए, ये कथन है जी, इसमें सही बताना है कि कौन सा है, कौन सा कथन जो है आपका सही है। पहला पॉइंट देखिए क्या कहता है, chief secretary in a state, राज्य में मुख्य सचिव जो होते हैं वो राज्यपाल द्वारा जो हैं आपके नियुक्त किए जाते हैं। ये आपका पॉइंट गलत है। वो हमेशा जो भी सेक्रेटरी होता है वो आपका गवर्नर ना होके सीएम द्वारा अपॉइंट किया जाता है, सीएम द्वारा, राज्यपाल नहीं करता, हमारे जो है चीफ मिनिस्टर करते हैं, ध्यान रखना। पहला पॉइंट गलत है। लेकिन हाँ, अपॉइंट आपके सीएम करते हैं, लगता नाम किसका है, गवर्नर का, ध्यान रखना, but appointed by CM, clear. दूसरा पॉइंट है, चीफ सेक्रेटरी जो हैं एक राज्य के, उनका फिक्स टेन्योर होता है, उनका कार्यकाल फिक्स होता है, ये भी आपका पॉइंट गलत है, उनका कोई फिक्स टेन्योर नहीं होता। क्लियर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा, कोई फिक्स टाइम नहीं होता, और दोनों ही पॉइंट आपके गलत हैं। आंसर इसमें नाइदर वन नॉट टू, इनमें दोनों आपके गलत हो गए हैं, ठीक है। सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, और आपको मैं बता दूं हमारे क्लासेस के टाइमिंग फोर ए एम हमारी करंट अफेयर की क्लास होती है, नौ बजे सुबह में हमारे जीएस एमसीक्यू डिस्कस करते हैं हम, ठीक है। और अगेन नाइन पीएम में हमारी RRB NTPC की क्लास होती है। जो बच्चे नए हैं तो ये क्लासेस के टाइमिंग नोट कर लीजिए, हमारे डल जाते हैं यहाँ पे। और आप यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पे dr vipan goyal के नाम से आप यहाँ पे जुड़ जाइए। और यहाँ पे जितने भी लेक्चर्स होते हैं, नोटिफिकेशन आपको यूट्यूब से मिले ना मिले, यहाँ पे आपको पक्का मिलती ही मिलती है, यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। और प्लस आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी जुड़ सकते हैं dr vipan goyal के नाम से, क्लियर। और नेक्स्ट है हमारा दो मेरे पेड कोर्सेज आते हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। दो हमारे पेड कोर्सेज हैं और यहाँ पे हमारी बिगेस्ट दिवाली सेल चल रही है। अगर आप किसी भी government exam, SSC, railway, defence, state exam, state PCS की तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्सेज आपको हेल्प करेंगे। तो करना क्या है, एक है हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जिसके अंदर हमने चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस किए गए हैं, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज चीज़ें डिस्कस करी हैं यहाँ पे। और इसके अंदर आपको कूपन कोड लगाना है Vipan ten, V I P A N ten, clear. और दूसरा जो है हमारा कोर्स है that was G S course. G S course के अंदर आपको कूपन कोड लगाना है V I P five hundred, clear. तो ये हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है, ठीक है। और इधर वाला जो है हमारा प्रॉपर एमसीक्यू कोर्स है। आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो? study iq ऐप से। study iq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर होम पेज नजर आएगा। होम पेज में यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स होगा, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन दबा देना। तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको gs course दिखेगा और लास्ट में आपको टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स नजर आ जाएगा। कोई गड़बड़ लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है जी। चलिए जी गाइज, अभी हम चलते हैं एंड गुड लक गाइज। सुबह मिलेंगे, सुबह के चार बजे करंट अफेयर, नौ बजे की सुबह में class. So good luck, take care, bye bye, जय हिंद, थैंक यू सो मच।